कोल्ड ड्रिंक का नाम सुनते ही लोग खुश हो जाते हैं। गर्मियों की दिनों में कोल्ड ड्रिंक लगभग सभी लोग पीते हैं। यूं तो साल के 12 महीने कोल्ड ड्रिंक पीने वालों की कमी नहीं है, लेकिन गर्मियों में ज़्यादातर लोग कोल्ड ड्रिंक का सेवन करते हैं। आपने कोल्ड ड्रिंक से होने वाले फ़ायदे या नुकसान के बारे में ज़रूर सुना होगा, लेकिन अगर आप भी गर्मी में प्यास बुझाने और किसी पार्टी में दोस्तों के साथ बात बात में कोल्ड ड्रिंक की घूंट लगाते हैं तो यह खबर आपको हैरान कर देगी। आपको हैरान कर देने वाली यह खबर Banka के कटोरिया की है, जहां कुछ युवा स्वीट्स की दुकान पर पहुंचे और दुकानदार से कोल्ड ड्रिंक की मांग की। इसी दौरान लड़कों की नज़र बोतल के अंदर तैर रहे गंदगी पर पड़ी। जब बोतल के ढक्कन को खोला गया तो उसके अंदर से मरी हुई छिपकली निकली, जिसके बाद सभी लड़कों के होश उड़ गए और सभी लोग कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी को कोसते नजर आए। अब आप ही सोचिए, मल्टीनेशनल कंपनी किस तरह से पेय पदार्थ के रूप में आम लोगों के जीवन से खिलवाड़ कर रहा है। लोगों के जीवन से खिलवाड़ करने वाला यह video को जरा गौर से देखिए, किस तरह से मल्टीनेशनल कंपनियां लोगों के जीवन के साथ खिलवाड़ कर रही है। पैकिंग खोलने के बाद किस तरह से बोतल से सड़ी हुई छिपकली निकली है। अब आप ही सोचिए, इस पेय पदार्थ के सेवन के बाद आपके स्वास्थ्य पर क्या असर पड़ेगा। मल्टीनेशनल कंपनियां मुनाफा कमाने के लिए आम लोगों के जान के साथ खिलवाड़ कर रहा है। सवाल यह उठता है कि इस तरह के पेय पदार्थ की जांच और निगरानी किसके जिम्मे है। लोगों को जागरूक करने के लिए video शेयर करें। अगर आप यह video फेसबुक पर देख रहे हैं तो सिल्क टीवी पेज को फॉलो करें। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सजग रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें।